देखिए, इस वीडियो में हम ResponseEntity के बारे में पढ़ेंगे। अगर हम चाहते हैं कि एपीआई के रेस्पॉन्स के साथ साथ एचटीटीपी कोड भी आए तो वो हम कैसे भेज सकते हैं, वो इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने पांच एंड पॉइंट्स बना लिए हैं, बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर मैंने ये इसमें पोस्टमैन में लॉगिन करके, है ना, इनको सुंदर भी बना लिया है, एक फोल्डर बना लिया है जर्नल, एंड उसके अंदर पांच एंड पॉइंट्स मैंने। बात करते हैं हमारे कोड की, है ना, कंट्रोलर लिखा हुआ है, बहुत ही सुंदर लग रहा है, लेकिन एक इसमें दिक्कत है। दिक्कत क्या है आपको दिखाता हूँ। मैं गेट ऑल चलाता हूँ, सारी एंट्रीज आ जानी चाहिए, आ गई हैं, ठीक है। डेटाबेस में भी चेक कर लेते हैं, हाँ दो ही एंट्रीज हैं, ठीक है। गेट बाय आईडी करते हैं, अच्छा यहाँ पर भी अच्छी बात है। देखो गेट ऑल में रेस्पॉन्स के साथ साथ, है ना, यहाँ पर क्या आ रहा है, एक स्टेटस, ठीक है, क्या आ रहा है, स्टेटस। अच्छा, एक एंट्री ऐड करते हैं, इवनिंग, यहाँ पे लिखा मैंने I am sad, send किया मैंने, आ गया। यहाँ पर भी क्या स्टेटस आ रहा है, दो सौ, ठीक है। स्टेटस का मतलब अगर आपको नहीं पता है तो शांति रखिए, थोड़ी देर बताऊंगा, ठीक है। अगर मैं डिलीट बाय आईडी भी करूंगा तो भी देखो दो सौ ही आएगा यहाँ पे, अपडेट बाय आईडी करूंगा तो दो सौ ही आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक दिक्कत है। दिक्कत क्यों है पहले वो देखते हैं। अब देखिए नॉर्मली क्या हो रहा है, क्लाइंट क्या है, क्लाइंट यानी कि जो रिक्वेस्ट भेजता है, यानी कि हमारे यहाँ पर हमारा पोस्टमैन जो है वो क्लाइंट है, और ये क्या है, हमारा सर्वर है। सर्वर क्या है, जो हमारा टॉमकैट सर्वर है, जहां पर हमारी Spring Boot एप्लीकेशन चल रही है, ठीक है। तो क्लाइंट ने रिक्वेस्ट भेजी और हमारे सर्वर ने, हमारी एप्लीकेशन ने रेस्पॉन्स भेज दिया, कोई दिक्कत नहीं है। इसने पूछा भाई कितनी एंट्रीज हैं जर्नल की, इसने दे दी, या फिर इसने क्रिएट करने की एक रिक्वेस्ट दी, इसने क्रिएट कर दी और कुछ कुछ रेस्पॉन्स ने दे दिया, अच्छी बात है। लेकिन मान लीजिए कल को क्लाइंट ने कुछ रिक्वेस्ट दी, ठीक है, यहाँ पर कुछ इशू आ जाता है, तो क्लाइंट को कैसे पता चलेगा कि इशू आया है, समझ रहे हैं बात को। कल को हमारी जो एपीआई है, मान लो अपडेट की एपीआई है हमारी, ठीक है, इस एपीआई को हम अभी कहाँ पोस्टमैन में चला रहे हैं। कल को मान लेते हैं ये फ्रंट एंड यूज कर रही है इस एपीआई को, ठीक है, जो कि हम करेंगे फ्यूचर में। मान लेते हैं, मान लेते हैं हमने एक रिएक्ट से एक फ्रंट एंड बनाया है जो कि इस एपीआई को कॉल कर रहा है टू अपडेट दिस एंट्री, ठीक है। अब तो उसको पता कैसे चलेगा कि अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। सिमिलरली अगर मान लीजिए ऐड न्यू है ना, ये एपीआई है हमारी और मैं इसमें रिक्वेस्ट बॉडी में एक एंट्री भेज रहा हूं फ्रंट एंड से, ठीक है, हमारी ऐप पर आई ये कॉल, मान लेते हैं नहीं चली, अच्छा तो जो हमारी फ्रंट एंड है उसको पता कैसे चलेगा कि क्रिएट हुई है या नहीं हुई है, समझ पा रहे हैं बात। तो वहां यूज होता है स्टेटस जो यहाँ पे आ रहा है। इस स्टेटस को देखकर जो हमारा क्लाइंट है वो बता सकता है कि सर्वर पर क्या एक्टिविटी हुई है। रेस्पॉन्स के साथ साथ हम HTTP status code भी दे सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं ये HTTP status है क्या।
लिखा हुआ है HTTP status code is a तीन डिजिट न्यूमेरिकल कोड, ठीक है, तीन डिजिट का नंबर होता है जो कि सर्वर के द्वारा रिटर्न किया जाता है आपके रेस्पॉन्स के साथ साथ, ठीक है। These codes are used to convey information about the result और status of the requested operation. आपने कुछ रिक्वेस्ट किया है, कुछ रेस्पॉन्स आपको मिलेगा, लेकिन क्लाइंट उस रेस्पॉन्स को पढ़ने से पहले, है ना, क्लाइंट क्या करेगा, उस रेस्पॉन्स को पढ़ने से पहले आपका स्टेटस देख लेगा, ठीक है। मान लीजिए आपने क्या किया, गेट बाय आईडी किया, आप कुछ भी रेस्पॉन्स दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्लाइंट को, ठीक है। लेकिन क्लाइंट समझदार है, वो रेस्पॉन्स देखने से पहले क्या करता है, स्टेटस देखता है कि स्टेटस क्या है। 200 का मतलब है कि ठीक है, सब कुछ बढ़िया है, तो मैं स्टार्ट कर सकता हूं रेस्पॉन्स को पढ़ना। समझ पा रहे हैं बात को? अभी चीजें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लिखा हुआ है HTTP status codes are grouped into five categories based on their first digits. पहले स्टेटस कोड्स हैं जो कि वन से स्टार्ट होते हैं और वो सिर्फ इंफॉर्मेशनल होते हैं। These status codes indicate that the request was received and understood and the server is continuing to process it. These are typically used for informational purposes and rarely seen in practice. बोल रहा है कि हाँ भाई, अगर क्लाइंट को रेस्पॉन्स देता है जो कि वन से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, जो कि हम यूज नहीं करेंगे जनरली, उसका मतलब है कि हाँ भाई क्लाइंट के पास पहुंच गई है रिक्वेस्ट और प्रोसेस कर रहा है। जो दो से स्टार्ट होते हैं स्टेटस कोड्स वो होते हैं सक्सेसफुल। फॉर एग्जाम्पल वही लिखा हुआ है यहाँ पे, these status codes indicate that the request was successfully received and understood and processed by the server. वही लिखा हुआ है यहाँ पे। एग्जाम्पल 200 आ जाए, 201 आ जाए या 204 आ जाए। 200 का मतलब क्या है कि हाँ भाई रिक्वेस्ट जो है ना वो सक्सेसफुली प्रोसेस कर दी गई है हमारे सर्वर के द्वारा एंड सर्वर जो है रिक्वेस्टेड रिसोर्स आपको दे रहा है। समझ रहे हैं बात को? जैसे यहाँ पे गेट बाय आईडी किया था मैंने, तो हमने ये वाली आईडी मांगी और उसने हमें लौटा दी, तो हाँ भाई बढ़िया चल रहा है, जो हमें चाहिए था वो हमें मिल गया है। सही बात है। 200 का मतलब ये होता है। अगर मान लेते हैं हमारे केस में कुछ फट जाता है ना, तो हो सकता है कि तब भी 200 मिल जाए, उसी को हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं कि अगर कुछ फट जाता है तो पता चल जाए क्लाइंट को कि हाँ भाई कुछ फट गया है। समझ पा रहे हैं? हर केस में हम 200 नहीं भेजेंगे। अच्छा, सिमिलरली देखेगा 201 कब भेजता है सर्वर, जब कुछ क्रिएट होता है। लिखा हुआ है the request has been fulfilled and a new resource has been created as a result. यानी कि जब आप एड न्यू कर रहे थे ना, आपने एक जर्नल एंट्री करी थी डेटाबेस में, है ना, पोस्ट रिक्वेस्ट के द्वारा, तब भी देखो 200 आ रहा है, लेकिन आना क्या चाहिए था आइडियली 201। समझ पा रहे हैं बात को? तो यही हम हैंडल करेंगे, ठीक है। 204 भी होता है, बोल रहा है the request was successful but there is no response body typically used for operations that don't return data like a successful deletion, ठीक है। इसका मतलब क्या, देखो जब हम डिलीट भी कर रहे हैं तो भी 200 ही आ रहा है, समझ रहे हैं? लेकिन 200 का मतलब होता है कि कुछ रिटर्न कर रहे हो आप, ठीक है, रिक्वेस्टेड रिसोर्स को, लेकिन यहाँ पे तो हम कुछ रिटर्न एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, है ना, हम तो डेटाबेस में कुछ डिलीट करना चाहते थे, दैट्स इट। तो यहाँ पे हम 204 भेज सकते हैं, ठीक है। फिर तीसरे तरह के HTTP codes होते हैं जो कि 3 से स्टार्ट होते हैं। These status codes indicate that further action is needed to complete the request, ठीक है, कुछ एडिशनल स्टेप्स आपको लेने पड़ेंगे अगर सर्वर ने ऐसा स्टेटस कोड दिया है जो कि 3 से स्टार्ट हो रहा है। They are used when the client needs to take additional steps to access the requested resource, ठीक है। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे 3 लिखे हुए हैं, बहुत सारे होते हैं, हमने 3 लिख दिए। 301, अगर मान लीजिए, मान लीजिए आप गेट बाय आईडी चला रहे हैं कल को, ठीक है, और मान लेते हैं ये आईपी लिखी हुई है कुछ, ठीक है, और आप चला रहे हैं खुश होके कि हाँ भाई चलो चला देखता हूँ इस आईडी पे क्या हमने जर्नल एंट्री करी थी, लेकिन सर्वर ने अगर 301 दे दिया है, 301, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब है the requested resource has been permanently moved to a different URL, यानी कि अब जो आप रिक्वेस्ट कर रहे हो ये एपीआई अब बदल चुकी है, ठीक है, ये अब बदल चुकी है, आप सिमिलर एपीआई का अब यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। 302 फाउंड, अगर 302 भेज रहा है सर्वर तो बोल रहा है भाई द स्टेटस कोड 302 इंडिकेट करता है कि requested resource has been temporarily move to a different URL, temporarily move किया हुआ है। 301 मतलब परमानेंट, 302 यानी कि टेम्परेरीली मूव किया है। When a server sends a response with a 302 status code, it typically includes a location header that is specified new temporary URL where the client should redirect to. बोल रहा है अगर देखो 302 आएगा ना तो आपको वो टेम्परेरी यूआरएल भी प्रोवाइड कर देगा साथ के साथ जहां पर आपको जाना है, ठीक है। 304 का मतलब है कि हाँ भाई जो क्लाइंट है इसको छोड़ो, अगर बेकार में टेंशन हो जाएगी। इसका मतलब सिंपल से ये है कि अगर क्लाइंट के पास कोई कैश्ड वर्जन है, है ना, रिस्पॉन्स का, तो जो सर्वर है वो 304 भेज सकता है टू द क्लाइंट, ये कह रहा है कि भाई देखो जो आपके पास कैश्ड वर्जन है वही आप यूज कर लीजिए, ठीक है, बाद में गया है। अब देखो 4 से स्टार्ट होने वाले जो है स्टेटस कोड्स वो अब देखते हैं। इनका मतलब है these status codes indicate that there was an error on the client's part, such as a malformed request or authentication issues. तो देखो अगर 4 से स्टार्ट होने वाला रिस्पॉन्स कोड आ रहा है तो इसका मतलब है कि भाई क्लाइंट ने कुछ गड़बड़ करी है, यानी कि जो रिक्वेस्ट भेज रहा है, है ना। अगर 400 आया इसका मतलब क्या है कि कुछ रिक्वेस्ट में गड़बड़ कर दिया आपने। 401 यानी कि अनऑथराइज्ड हैं आप। 403 यानी कि फॉरबिडन, आपको परमिशन नहीं है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे 400 आ रहा है बैड रिक्वेस्ट, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं देखो ऐड न्यू एंट्री करने की कोशिश करते हैं और यहाँ पे मैं ये भेजता हूँ, ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है। देख रहे हो 400 आ गया बैड रिक्वेस्ट, समझ पा रहे हो बात को। 401 यानी कि unauthorised, the client needs to provide authentication credentials. हाँ, अगर पासवर्ड वगैरह गलत डाल दोगे तो अनऑथराइज्ड आ जाएगा, ठीक है। फॉरबिडन यानी कि आपको परमिशन नहीं है, है ना। अब देखते हैं स्टेटस कोड्स जो कि 5 से स्टार्ट होते हैं, यानी कि सर्वर एरर।
These status codes indicate there was an error on the server के पार्ट, ठीक है, while trying to fulfill the request, यानी कि सर्वर साइड कुछ फटा है, हमारी Spring Boot एप्लीकेशन में कुछ फटा है, है ना। फॉर एग्जांपल तीन यहाँ पर स्टेटस कोड्स दे रखे हैं, 500, 502 एंड 503। 500 का मतलब है इंटरनल सर्वर एरर। ये ना एक जनरल सा एरर कोड है कि हाँ भाई देखो हमारी तरफ कुछ फट गया है। 502 क्या है? Bad gateway. The server acting as gateway और proxy received an invalid response from an upstream server. इसका मतलब है कि मान लीजिए आपके क्लाइंट और सर्वर के बीच में है ना कोई प्रॉक्सी लगी हुई है, उसने कुछ गड़बड़ कर दी है, ठीक है। अगर समझ में नहीं आता है तो टेंशन मत लीजिए। इस लेक्चर का मोटिव ये है कि आपको पता चल जाए कि ऊपर ऊपर से कि हाँ भाई HTTP status codes जैसी कुछ चीज़ होती है एंड हम रेस्पॉन्स के साथ भेज सकते हैं। फिर तीसरा है 503 service unavailable. The server is currently unable to handle the request due temporary overloading और मेंटेनेंस। हम भेज सकते हैं 503 किसी API में, है ना। मान लेते हैं भाई हम कुछ काम कर रहे हैं इस API में फिलहाल, है ना, थोड़ी देर के लिए, तो हम 503 भेज सकते हैं कि है ना क्लाइंट समझ जाएगा कि हाँ भाई मेंटेनेंस चल रहा है इस API का, ठीक है। अच्छा, तो हमने देखे कुछ HTTP status codes, ठीक है, 404 नॉट फाउंड, 502 बैड गेटवे, 401 अनऑथराइज्ड, 200 यानी कि सक्सेसफुल, 400 यानी कि बैड रिक्वेस्ट, 403 यानी कि फॉरबिडन। ठीक है भाई, अच्छी बात है, हमने HTTP status code क्या होता है वो देख लिया है, लेकिन रेस्पॉन्स के साथ उसको भेजे कैसे? हम जैसे मान लेते हैं ये हमारा कंट्रोलर था, यहाँ पर गेट ऑल करके भेज रहे थे, यहाँ पर HTTP status code भेजे कैसे? दिक्कत तो ये है, बताइए सर। तो वो हम अचीव कर पाएंगे ResponseEntity की हेल्प से। ResponseEntity क्या है? ये क्लास है जो कि स्प्रिंग का पार्ट है, ठीक है, and is commonly used to customize the HTTP response. ठीक है, हमें पता है, हमें मत सिखाइए। बोल रहा है कि ये मेथड्स प्रोवाइड करता है जिससे कि आप रेस्पॉन्स का स्टेटस सेट कर सकते हैं, बॉडी सेट कर सकते हैं, हेडर्स भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। You can use it to return different types of data in your controller method such as JSON, XML or even HTML. बोल रहा है you can use generics with response entity to specify the type of data you are returning. है ना, घबराने वाली बात नहीं है, मैं बताता हूँ क्या हो रहा है। यहाँ, यहाँ आते हैं, देखो, हाँ, मान लीजिए इस पे आते हैं, get journal entry by ID पर आते हैं, ठीक है। अगर देखो माई आईडी मिल जा रही तो हम उसको भेज दे रहे हैं, नहीं मिलती है तो नल भेजते हैं। अब देखिए जैसे मान लेते हैं गेट बाय आईडी का मैं इस्तेमाल करता हूँ, सेंड करता हूँ, मेरे को मिल गया है, लेकिन कुछ अगर हम चेंज कर देते हैं इस आईडी में, मान लेते हैं ये, तो देख रहे हो 200 आया है। 200 का मतलब क्या है कि रिक्वेस्टेड रेस्पॉन्स मिल गया है, लेकिन हमें तो नहीं दिख रहा कहीं पे, तो ये तो गलत है, समझ रहे बात को। तो यहाँ पर कौन सा रेस्पॉन्स कोड आना चाहिए था, तो हमें भेजना चाहिए था यहाँ पर 404।
ठीक है, नॉट फाउंड। ठीक है, तो करते हैं ये काम, है ना, इस कंट्रोलर में जाते हैं, फाइंड बाय आईडी, ठीक है, यहाँ पर फाइंड बाय आईडी किया मैंने, कॉलन ऑल्ट एंटर प्रेस किया, ऑप्शनल आया है, ठीक है, जर्नल एंट्री, ठीक है, तो अगर if journal entry dot is present, है ना, ऑप्शनल का एक पार्ट है, है ना, इज प्रेजेंट, इसका मतलब यही है कि हाँ भाई ऑप्शनल मैंने बताया था आपको एक बक्सा है, उसके अंदर ऑब्जेक्ट हो सकता है या फिर नहीं हो सकता, तो इज प्रेजेंट का मतलब क्या है, तो अगर मिल जाता है तो हम क्या रिटर्न करेंगे, न्यू इंस्टेंस रिटर्न करेंगे, किसका, ResponseEntity का, ResponseEntity, ठीक है, उसमें दो चीजें जाती हैं, हमारा ऑब्जेक्ट यानी कि जर्नल एंट्री जो कि अभी ऑप्शनल है, तो डॉट गेट करेंगे, बक्से में से ऑब्जेक्ट को निकालेंगे, ठीक है, यानी कि हमारी जर्नल एंट्री को, एंड हम दे सकते हैं यहाँ पे HTTP status dot okay, ठीक है, HTTP status पे डॉट करेंगे तो दुनिया भर के देख रहे हो Status Codes आ जाएंगे आपके आराम के लिए, ओके कर दीजिए, ठीक है, है ना, ओके दैट्स इट। अब देखो यहाँ पर हम रिटर्न कर रहे हैं ResponseEntity, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जर्नल एंट्री लिखा हुआ है, तो एक काम करते हैं यहाँ पर ResponseEntity लिख देते हैं, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, एंगुलर ब्रैकेट्स हैं, यानी कि इस पे जाते हैं, ठीक है, ये क्या है, टी है, यानी कि ये एक टाइप एक्सपेक्ट कर रहा है हमसे, है ना, क्लास का, तो यहाँ पर इस क्लास को दे देते हैं, ठीक है। चलिए, लेकिन अगर देखो इस प्रेजेंट नहीं है तो क्या करें, है ना, तो क्या करते हैं बताता हूँ, है ना, इसको कॉपी करते हैं, ठीक है, यहाँ पर पेस्ट मारते हैं। अब देखो कुछ मिला तो है नहीं, सही है, तो इसको हम हटा सकते हैं और यहाँ पर लिख सकते हैं dot not found, not found, ठीक है। अब चलाते हैं इसको, देखो पोस्टमैन पे जाते हैं, है ना, अब सर्च करते हैं, देखो 404 आ गया, नॉट फाउंड, सही बात है। तो ये है ResponseEntity, ठीक है। अब ये देखो कह रहा है यहाँ पे can be replaced with single expression in functional style, अच्छा ठीक है, हाँ मतलब अगर आपको जावा 8 आती है, ठीक है, तो आप लैम्डा एक्सप्रेशन यूज कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है, लेकिन सिंपल ही रखते हैं अपन, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर हम देखो क्रिएट कर रहे हैं कुछ, सही बात है, है ना, तो ये कॉपी करते हैं, है ना, पेस्ट करते हैं, एंड माई एंट्री के साथ साथ आप क्या भेजेंगे, हम भेजेंगे ResponseEntity के अंदर Status Code जो कि होगा क्रिएटेड, एंड यहाँ पर क्या है, माई एंट्री भेज देंगे, ठीक है। और एक काम करते हैं, इसको क्या कर देते हैं, ट्राई कैच में कर सकते हैं ना, ट्राई कैच डाल दीजिए, अगर सब बढ़िया हुआ है ना, कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। अगर सब कुछ अच्छा हुआ जो कि ट्राई में हो रहा है तो आप क्रिएटेड तो रिटर्न कर ही रहे हैं, है ना, लेकिन अगर कुछ गड़बड़ हो जाती है तो आप क्या कह सकते हो, है ना, खाली ResponseEntity भेज दीजिए with something like bad request, ठीक है। देखो अगर रिक्वेस्ट सही आएगी तो क्रिएट हो ही जाएगा, लेकिन अगर गड़बड़ वाली रिक्वेस्ट आएगी तो आप ये वाला रिस्पॉन्स कोड भेज देंगे, ठीक है, ठीक है। पोस्ट वाला हो गया है, गेट बाय आईडी हो गया है, है ना, डिलीट वाला भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, नो कंटेंट वाला भेज सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कर सकते हैं न्यू ResponseEntity, और यहाँ पर क्या कर सकते हैं, HTTP status code dot no content, ठीक है, और रिटर्न हम करा देंगे, है ना। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन मार्क दे सकते हैं। इसका मतलब क्या है, वाइल्ड कार्ड पैटर्न। ज़रूरी नहीं है आपको यहाँ पर एंटिटी क्लास देनी ही है, ठीक है।
कल को किसी और क्लास का ऑब्जेक्ट भी आप रिटर्न करा सकते हैं ResponseEntity के अंदर रैप करा के। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपने क्या किया, अभी जर्नल एंट्री को दिया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने जर्नल एंट्री लिखी हुई है, लेकिन क्वेश्चन मार्क डालते ही है ना कुछ और भी रिटर्न कर सकते हैं। मान लो आपके पास क्या है, एक यूजर का करके कोई इंस्टेंस है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं सेम चीज़ ऐसा, ठीक है, रिटर्न न्यू है ना यूजर करके, यहाँ पे यूजर का इंस्टेंस आ जाएगा ऐसे, और फिर वो भी रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। मैंने सर्वर रिस्टार्ट कर दिया है, डिलीट वाला चलाते हैं, नो कंटेंट आया है 204, ठीक है। अपडेट के केस में हम 200 रिटर्न करा सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ResponseEntity कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, है ना। हम यहाँ पर रिटर्न करवा रहे हैं, ओल्ड वाला रिटर्न करा रहे हैं, नहीं नहीं न्यू वाला रिटर्न करा रहे हैं, नाम ही इस तरह का रखा है हमने। अच्छा, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे देखेगा, अगर देखो यहाँ पर मिल जाता है उसको, तो इसने क्या किया है, उसको सेट कर दिया है, old is not equal to null. तो एक काम करते हैं ना, अगर ओल्ड यानी कि उसको मिल गया है डेटाबेस में, तो उसको रिटर्न करा देते हैं। किस तरह से, है ना, ResponseEntity में रैप करा के ResponseEntity और old H T T P status dot okay, ठीक है। लेकिन अगर उसको नहीं मिलता है, है ना, तो हम क्या कर देंगे, नॉट फाउंड कर देंगे, नॉट फाउंड, ठीक है। ये भी हो गया कि अगर जो आप अपडेट करना चाहते हो वो है ही नहीं डेटाबेस में, तो नॉट फाउंड, ठीक है। अगर मिल गया है तो अपडेट कर देगा, तो बढ़िया, ओके कर दीजिए, ओके भेज दीजिए, ठीक है, 200 भेज दीजिए, ठीक है, ठीक है। आई गेस सभी में हमने ResponseEntity को इम्प्लीमेंट कर दिया है। इसके अलावा यहाँ पर भी कर देते हैं, गेट ऑल कर रहे थे हम ना, ठीक है। न्यू एक काम करते हैं, ऑल्ट एंटर एक वेरिएबल में सेव करा लेते हैं, if all is not equal to null and and all is not empty, ठीक है, तो हम रिटर्न करा देंगे, यहाँ से उठा लेते हैं कहीं से, ओके। और क्या रिटर्न कराएंगे, ऑल को रिटर्न कराएंगे, ठीक है, अथवा नॉट फाउंड रिटर्न कराएंगे, नॉट फाउंड, ठीक है भाई, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन। अगर कुछ भी नहीं है तो नॉट फाउंड, ठीक है। तो हमने ResponseEntity को हर मेथड में, हर यहाँ पर एंड पॉइंट पे इम्प्लीमेंट कर लिया है, ठीक है। चलिए, बहुत बेहतरीन, सर्वर बंद करते हैं, ठीक है। तो हमने पढ़ लिया है कि हाँ भाई HTTP status code क्या होता है, बहुत अच्छी बात है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।